हेलो एवरीवन वेलकम बैक आज हम सॉल्व करने वाल है प्रैक्टिकल एग्जाम्पल निबर 14 फिर से इस क्वेश्चन को पूछने का तरीका है आपको दिया हुआ है बालेंशीट फिर उसके नीचे दिया हुआ है रेसिप्टन पेमिंट अकाउंट एन उसके दिया हुआ है तो जैसे हमने कल ऑला क्वेश्चन सौफ किया था उस में भी थीन सेक्षन में क्वेश्चन पूछा गया था यहां पर भी क्वेश्चन पूछने के तीन सेक्षिन है बैलन शीट ओफ लास्त यर के एडजस्टмен के ニएट अधूश्टमेंट पेमेंट अपाउंट आउन फि विवेकानन्द चारिटेबल शॉस्पिटल लातूर यूर रिक्वाइड तो प्रिपेर इंकम और एक्स्पिंडिचर अकाउंट फॉर इरेंड थरी फॉर्स्ट मार्श तुथाऊंट नाइट एंड बालन शीट आज उन्हें वेरी क्लिरली कहा है कि यह जो इंफोमेशन है यह आपको विवेकाननन्द चारिटेबल लातूर उन्हे दी हुई है और वो कह relev है और वो कहे रहें you are required to prepare income and expenditure account and balance sheet तो as usual हमें income and expenditure account and balance sheet बनाना है तो मैंने आपको कल कहा था कि इसका format ready करके रखो तो थो सबने इस प्रकार format बनाया कि उसका income and expenditure account and balance sheet, उपर in the books of Vivekan and the charitable hospital, कॉमा लातूर, balance sheet, yeah sorry, income and expenditure account for the year ended 31st March 2019 and balance sheet as on 31st March 2019, is it clear? तो सबने इस तरह format ready किया हुआ है, अब हम क्या करते हैं, फिर से question को पढ़ते हैं, question में आपको पिछले साल की balance sheet दिये, तो पहले हम पिछले साल की balance sheet को पढ़ते हैं, उसे हम recipient payment के साथ compare करते हैं, जहां जरूरी होगी उसके लिए हम tick mark करते हैं, तो मैं क्या करूँगा, अब balance sheet पढ़ूँगा, उसे मैं recipient payment के साथ compare करूँगा and जहां जरूरत होगी, वहाँ पर मैं tick mark दूँगा, right? तो let's read the balance sheet first, balance sheet as on first April 2018, यानि के इस साल के शुरूआट, अभी current यह हमारे end हो रहा, 31st March 2019, और balance sheet आपको दिए first April 2018, यानि के इस साल के शुरूआट वाली balance sheet है, यानि के nothing but पिछले साल की balance sheet है, तो उसे मैं compare करूँगा with my recipient payment account, right? and then tick mark दूँगा, तो liability से शुरूआट करते हैं, तो liability में पहला आइटम दिया आपको capital fund, तो as usual capital fund कहीं पर tick mark करनी के ज़रूद नहीं है, जब हम इस साल की balance sheet बनाएंगे तो capital fund उसे पोस्ट करेंगे, अगला item है bank loan, तो पिछले साल आपके पास 6.5 रुपे का bank loan था, शायद इस साल आपने pay किया होगा, तो receipt and payment में चेक करो, आपको कोई bank loan की entry दिख रिए का, receipt में दिख रिए कि bank loan की entry, answer is no, payment में चेक करो payment में आपको को bank loan की entry दिख रिए क्या, answer is no, मतलब bank loan जो पिछले साल का था, वो इस साल ना मेने और लिया ना मैंने पे किया राइट तो बैंक लोन पर कोई टिक माग करने के ज़रूत नहीं है अगला एटम आउटस्टेंडिंग बिल फॉर ड्रक्स तो ड्रक्स याने के दवाईया तो पिछले साल पचास अजार उपे का दवाईयों का बिल आउटस्टेंडिंग था ड्रक्स का बिल आउटस्टेंडिंग था तो वो शायद मैंने इस साल पे किया होगा तो recipient payment में चेक करो कि आपको drugs का bill का कोई इंटर दिख रहा है क्या recipient में नहीं दिख रहा है बट payment में मुझे दिख रहा है purchase of drugs bracket में उने दिया include 40,000 17,18 मतलब वो कह रहा है कि पिछले साल outstanding था 50,000 50 में से आपने 40 pay कर दिये तो उसके लिए क्या करो purchase of drugs पर tick mark करो तो liability side के सारे items में पढ़ लिए अब चलते हैं on the assets side assets में पहला item दिया है आपको building तो building is our fixed assets फिर से recipient payment में चेक करो कि क्या मैंने साल कोई नहीं building खरी दी कि या पुराने building बेची तो recipients में आपको कोई building के इंटर दिख रहे क्या answer is no पेमेंट में आपको कोई building के इंटर दिख रहे क्या answer is no तो there is no addition to building और sale of building आगे बढ़ बिल्डिंग के बाद अगला item दिया है ambulance to ambulances also are fixed assets एकि नहीं तो ambulance के लिए फिर से recipient payment में चेक करो कहीं पर ambulance के कोई इंटर दिख रहे है क्या answer is no ना receipt में कोई ambulance की इंटर है ना payments में कोई ambulance की इंटर है ambulance की बाद assets में अगला item है stock of drugs यानि कि पिछले साल 42,000 के drugs आपके पास बचे थे मतलब आपने जितने drugs खरी दे थे पिछले साल जितनी दवाईया आपने पिछले साल खरी दी थी उस में से 42,000 की दवाईया अभी तक आपने use नहीं की तो इसके लिए करना क्या है तो इसके ल मैंने tick mark कर लिया अब stock of drug के बाद अगला item क्या है hospital equipment 3,4,000 फिर से hospital equipment assets में सबको 3,4,000 देख रहा है पिछले साल क्या है फिर से receipt and payment में चेक करो कि इस साल मैंने कोई hospital equipment खरी दी किये या नहीं तो receipt side में भी कोई entry नहीं है payment में भी कोई entry नहीं है hospital equipment is my fixed assets अगर receipt side में कोई entry हो थ इसा pay करके नए hospital equipment purchase किये या acquire किये बट ऐसा अभी कोई दिख नहीं रहा है तो इसलिए कहीं पर tick mark करने की जरूत नहीं है and last item on the asset side is cash in hand तो cash in hand आपको हमेशा cross match होगा with two balance brought down पिछले साल के assets में cash in hand दिख रहा है opposite में receipts में सबको two balance brought down दिख रहा है दोनों की amount देखो 4000 है तो पिछले साल के 4000 बची जो थे वो मैंने इस साल brought down किये तो यह double effect है तो दोनों को cancel out करो इन्हें posting में कहीं पर लेखने की जरूत नहीं तो अभी इनको cancel out करके भूल जाओ तो हमने पिछले साल के balance sheet के दोनों sides considered कि पर liability side पड़ी फिर asset side पड़ी अब मैं चलता हूँ on the adjustments में एक 22,000 on 31st March 2019 stock of drug was valued at 22,000 यानि कि इस साल के end में current year हमारा 31st March 2019 को कतम हो रहा है तो इस साल के end में हमारे पास 22,000 की दवाईया अभी भी बाकी है तो इस adjustment के लिए में stock of drugs पे जो उपर दिख रहा है purchase of drugs उसके लिए और एक टिकमाग दूँगा तो purchase of drug पे total तीन टिकमाग बने दो पिछले साल के liability में item थे उनके लिए liability in assets में item थे उनके लिए दिया एक मैंने adjustment में अभी adjustment में आपको कहा है stock of drugs 22,000 उसके लिए टिकमाग किया तो purchase of drugs पे total तीन टिकमाग हुए आगे बढ़ो next adjustment number 2 depreciation on building at 5% per annum and on ambulance 30,000 तो उनने very simple कहा है कि building को 5% से depreciate करो और ambulance को 30,000 से depreciate करो त तो ambulance and building का आप रहे तो ambulance and building पिछले साल के assets में दिख रहे है तो put a tick mark on building and put a tick mark on ambulance इन दोनों को depreciate करो तो चलते हैं on third and last adjustment life membership fees are to be capitalized third adjustment वो क्या कह रहे है life membership को capitalize करो where is life membership के entry तो receipt side में सबको दिख रहा है कि life membership fees उसके आगे bracket में लिखो cap याने के capitalize पूरा का पूरा life membership fees हमें capitalize करना तो life membership के bracket में लिख रहा हूँ cap याने के capitalize करो तो यहाँ पर हमने तीनों adjustments पड़े उनके लिए जहां पर जरूरती वहाँ पर tick mark किया अब अगला काम क्या है अब हम एक एक करके items को post करेंगे start करूँगा with my liability side पिछले साल के liabilities को मैं दिये हुए format में post करूँगा तो liability में पि possibly capital fund उठा है liability में लिखा next capital fund की बाद अगला item है bank loan तो bank loan याने कि bank से हमने करजा लिया है bank को पैसा देना बाकी है तो it is again my liability उस पर क्या कोई हमने tick mark वगरा किया है answer is no तो जो bank loan है उसे मैं as it is carry करूँगा to my current year balance sheet कि यह bank loan मुझे recipient payment में उसके लिए कोई enter नहीं दिखी नाही adjustment में उसके लिए कुछ कहा है मतलब यह bank loan as it is मेरे पास spending है साड़े छे लाक में से मैंने एक रुपया वापस नहीं किया यह चाड़े छे लाक से मैंने और कोई करजा नहीं लिया तो साड़े छे लाक 6,50,000 मेरे bank loan as it is spending है तो bank loan is nothing but my liability तो मैं उसे उठाऊंगा और इस साल के balance sheet के liabilities में लिखूंगा कुछ लाइने छोड़के bank loan 6,50,000 is it clear and liability में next item है outstanding bill for drugs तो drugs याने की दवाईया दवाईया hospital का खर्चा होता है आपको दवाईया खरिद कर मरीजों के लाज के लिए use करने पड़ती है तो medicine is your खर्चा तो खर्चे वाले item अगर मुझे liability assets में दिखते है तो मैं उसे अभी post नहीं करूँगा मैं उस पर hashtag करूँगा और उन्हें adjustment के साथ consider करूँगा is it clear यह same हमने last question में भी किया था कि कोई item अगर outstanding है कोई prepaid है कोई advance है कोई stock है तो उसे pending चोड़ो और उसे हम बाद में आके adjustment के साथ solve करते तो outstanding bill for drugs पर मैं क्या करूँगा hashtag दूँगा और उसे pending चोड़ोंगा with adjustment में आके इसे फिर से solve करूँगा is it clear तो अब आगे बढ़ते liability के म assets पर पहला item क्या है building building is my fixed assets तुम्हें उसे उठाऊंगा और इस साल के assets में लिखोंगा fixed assets को उठा के लिखना है तो building को उठाओ inner column में 10,50,000 लीवन लाइन पूटा आरो ambulance के बाद अगला item है stock of drugs drugs यानि की दवाईया पिछले साल आपके पास 42,000 की दवाईया बाके थी तो यह मेरे लिए खर्चा है दवाईया is expense stock is my खर्चा दवाईय का stock is my खर्चा तो उसे में अभी post नहीं करूँगा उस पर में hashtag देके pending चोड़ोंगा with adjustment will solve it तो अभी उसे consider क होंगे या आप जो equipments is like oxygen की cylinders होंगे या जो pipelines उन्हें बनाई oxygen provide करने के लिए या जो operation theater में वो अलग अलग operations करने के लिए यह surgeries करने के लिए equipments use करते तो that is their fixed assets वो रहेगा उनके पास long term के लिए रहेगा यह उनका खर्चा नहीं है तो hospital equipment is nothing but fixed assets तो fixed assets को हम उठाते है और इस साल के assets में लिखते तो इस साल के assets में लिखूँगा hospital equipment 3,4,000 directly outer column कोई tick mark नहीं तो directly outer column में लिख लो right तो यहाँ पर हमने hospital equipment post कर दिये अगला item is cash in hand जिसको हम cancel out already question पढ़ते हो कर चुके है तो उसे ignore करो और आगे बढ़ो तो मैंने क्या किया balance sheet पिछले साल के थी पहले liability को post किया अभी मैंने assets को post किया अब मैं चलता हूँ on the receipt side तो receipts का पहला item में फिर से balance brought down जिस हम cancel out कर चुके है तो उसे ignore करो आगे बढ़ो अगला item है subscription 2,22,000 तो subscription as usual is our income तो income में post करो by subscription 2,22,000 directly out a column कोई tick mark नहीं है next subscription की बाद life membership fee bracket में हमने लिखा हुआ है adjustment में उनने कहा था कि उसे capitalize करो तो हम इसे अभी capitalize कर देंगे यानि कि हम क्या करेंगे life membership fees को उठाएंगे और हमारे capital fund में add करेंगे plus life membership fees 30,000 तो अब मे capital fund का नीचे आजाएगा 11,30,000 पहले का 11,00,000 अभी का 30,000 total capital fund मन गया 11,30,000 next receipt side में अगला item life membership fees के बाद hospital receipts bracket में वो दे रहे है revenue revenue याने के या आपको बार बार मिलेगा तो उसको उठाओ revenue याने के income income में लिख लो by hospital receipts 5,10,400 next hospital receipts के बाद receipt side complete हो गया अब हम चलते on the payment side payment में पहला item में purchase of drugs, drugs जाने के दवाईख, आपने दवाईख खरी दी, तो यह आपके लिए बन गया खर्चा, तो purchase of drugs को में लिखूंगा expenses में, to purchase of drugs inner column में 2,00,00,3 तो तीन टिक माक है, तो तीन तिक माक के लिए में 5 लाने छोड़ के arrow कर दूंगा, तो to purchase of drugs inner column में 2,00,5 लाने छ को आपने honorarium दिया honorarium का मतलब है it is kind of इसे अगर आप हिंदी में कहोगे या मराटी में कहोगे तो it is called as maandhan कोई भी doctor जब आपके hospital को visit करता है तो उनको हम कुछ honorarium पे करते है nothing but it is like we are paying them kind of remuneration और salary तो यह हमारे लिए खर्चा बन गया hospital का खर्चा हम उनने पे कर रहे honorarium पे कर रहे मांधन पे कर रहे तो यह हमारे लिए बन गये खर्चा तो उसे उठा के हम खर्चे में लिखेंगे to honorarium to doctor यह खर्चा हमने hospital ने doctors को 4 lakh रुपीज उनके fees पे कर दिया या उनका पैसा पे कर दिया या it is kind of remuneration paid to the doctors honorarium to doctor चला गया खर्चे में उसके बाद अगला item है repairs and maintenance तो repair and maintenance हमें बार बार करने पड़ते है repair and maintenance के लिए में बार बार पैसे देने पड़ते तो यह भी हमारे लिए बन गया खर्चा तो repair and maintenance को उठाओ and खर्चे में लिखो to repair and maintenance 18,000 तो repair and maintenance के बाद अगला item है furniture तो furniture is our asset है कि नहीं furniture हमें शामका लिखते है assets में लिखते है तो assets में पहले सी हमें कोई furniture दिख रहा है क्या the answer is no तो इस furniture को उठाओ और directly assets में outer column में लिखो 45,000 कोई tick mark नहीं कुछ नहीं है expenses 16,000 and last item general expenses के बाद balance carried down याने के साल के end में मेरे पास 2000 रुपए balance बचा है this is nothing but my cash in hand at the end of this year तो इसको में उठाओंगा और इस साल के assets में लिखोंगा cash in hand 2400 तो यहां पर मेरा payment side का भी posting हो गया अब में क्या करूंगा एक एक करके adjustments को solve करूंगा लेकिन adjustment को solve करते वोक्त आपको याद रखना है कि अगर hashtag वाला कोई item होगा balance sheet में I have to consider that also right तो let's see पहला adjustment क्या दिया उन्होंने उन्होंने कहा है 31st March 2019 stock of drugs was valued at 22,000 तो 31st March 2019 मतलब current year के end में आपके पास 22,000 की दवाईया अभी भी बाकी है it is stock of drugs at the end of current year मतलब 22,000 की दवाईया अभी तक आपने use नहीं की है जिसे हम अगले साल शायद use करेंगे तो यह 22,000 की दवाईया मुझे इस साल के दवाईयों से क्या करने पड़ेंगे subtract करने पड़ेंगे is it clear तो इस साल आप सबको दवाईया कितनी दिख रही है purchase of drugs 2,000 तो उस 2,000 से मैं कहूंगा minus stock 1819 याने के current year का 22,000 तो 2,000 minus 22,000 नीचे total बचा 1,78,000 कितना total नीचे बचा 1,78,000 2,000 के मेरे पास अभी दवाईया दिख रही है purchase of drugs उसमें से मैंने stock minus किया कि जो इस साल के end में stock बचा 1819 जिसे मैं अगले साल यूज करूँगा मतलब 22,000 की दवाईया मैंने इस साल खर्च नहीं किया या इस साल मैंने 22,000 की दवाईया use नहीं की उनको मैं subtract कर रहा हूँ and total में नीचे ले रहा हूँ 1,78,000 अब जो इस साल दवाईया मेरे पास बाकी बच्ची है stock of drugs यानि कि इस साल के end में मेरे पास इतनी दवाईया बाकी बच्ची है तो मैं उसको उठाओंगा and उसका second effect में दोंगा on the assets side assets में में लिकूँगा stock of drugs 22,000 तो assets में मैंने लिखा stock of drugs 22,000 यानि कि stock of drugs जो adjustment 1 में दिया था उसका double effect हो गया बट यहां पर मैंने कहा था कि adjustment के साथ सथ हमें hashtag items को भी consider करना है तो पिछले साल के balance sheet में देखो इस देरी hashtag items तो पिछले साल के अगर मैं assets में देखोंगा तो मुझे hashtag stock of drugs दिख रहा है 42,000 तो what does that mean? इसका मतलब है पिछले साल मेरे पास 42,000 की दवाईया बाकी बची थी balance sheet पिछले साल की hashtag वाला stock of drugs पिछले साल है तो पिछले साल 42,000 की दवाईया मेरे पास बाकी थी तो मैंने उससे पिछले साल fake दिया क्या? नहीं पिछले साल बची हुई दवाईया में carry करूँगा और इस साल यूज करूँगा तो जो पिछले साल के drugs 42,000 की मेरे पास बाकी बचे थे वो मैं इस साल के drugs में add करूँगा पिछले साल के बची हुई दवाईया में इस साल यूज करूँगा तो मुझो इस साल के खर्च में उसे आड करना पड़ेगा, as simple as that, पिछले साल 42,000 की दवाईया बची थी, वो मैं इस साल यूज करूँगा, तो इस साल के खर्च में मैं उसे आड करूँगा, plus stock of drugs, bracket में 1718, 1718 याने के पिछला साल 40,000, तो 1,78,000, plus 40,000, मेरे total दवाईया कीमत दिख रही है, 2,20,000, अभी भी उसे inner column में लेको, क्योंकि उस पर एक और adjustment बागी है, तो अभी हमने क्या किया, अभी हमने adjustment पड़ा, पहला adjustment था, उसका मैंने पहला double effect दिया, फिर मैंने hashtag वाले stock of drugs को cancel किया, अब balance sheet में चेक करो, और कोई drugs पर adjustment है किया, या hashtag है क्या, yes तो मुझे liability side में दिख रहा है, outstanding bill for drugs, जिस पर मैंने hashtag दिया हुआ है, और वो कह रहे है, 50,000, पिछले साल, bill जो दवाईया है, उसका bill 50,000 outstanding था, यानि कि पिछले साल, दवाईयों के 50,000 रुपे देने बागी थे, तो my question is, क्या ये 50,000 मैंने pay किये इस साल, the answer is, yes मैंने pay किये लेकिन मैंने 40,000 पे किये, कैसे पता चला 40,000 पे किये, तो जब हमने recipient payment side पड़ा था, तो उसमें उनने purchase of drug के नीचे bracket में दिया था, include 40,000 for 17,18, अगर आप recipient payment में देख सकते हो, तो payment side में चेक करो, सबके पास अगर notes है, तो payment side में चेक करो, purchase of drugs के नीचे उनने दिया है bracket में, includes 40,000 for 17,18, यहाँ पर आपको liability में दिख रहा है कि 17,18, पिछले साल का drugs का bill 50,000 pending है, और आपके question में recipient payment, payment side में वो कह रहा है कि, जो drugs मैंने इस साल खरीदे, 40,000 मैंने पिछले साल के पे किये, तो देने थे 50, पिछले साल मैंने पे किये, कितने 40,000, याने कि जहाँ पर खर्च करूँगा क्योंकि out of this expenditure 40,000 I am paying for the last year, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा minus outstanding 17,80 के 40,000, तो वो minus करने के बाद आप मेरे total drugs की कीमत आ जाएगी 1,80,000 out of column, getting it, hashtag में कितना का है उनने outstanding 50,000, recipient payment के payment में वो क्या कह रहे है कि out of 50,000 आपने 40,000 पे किये, मतलब इस साल जो खर्च में पिछले साल के pay किये, तो पिछले साल के 40,000 में क्या कर रहा हूँ, यहाँ से, subtract कर रहा हूँ, and total are यह मेरी drugs की बाहर 1,80,000, अब question is, पिछले साल pending कितना था, 50,000, मैंने pay कितना किया, 40,000, यानि कि पिछले साल के 10,000 अभी भी outstanding है, तो वो 10,000 में लिखूँगा on the liability side, liability में ल 17,18, यानि कि 17,18 का bill का drug outstanding है, 10,000, hashtag में दिख रहा है 50,000, मैंने pay किये, 40,000, मतलब 10,000 अभी भी pending है, जो तो pending है, वो 10,000 में लिख रहे है, outstanding drugs bill 10,000, 17,18 के, right, तो यह जो hashtag वाले items थे, this you have to check dynamically, आपको बहुत dynamic बनना पड़ेगा, आपको थोड़ा सा, थोड़ा ज्यादा क्या careful रहना पड़ेगा, कि अच्छा adjustment है, इसके उपर कोई hashtag वाला item है, तो उसे consider करो, और फिर आगे पड़ो, is it clear, तो हमारी adjustment 1 में उनने कहा था, stock of drugs on 18,19, यानि कि इस साल 22,000 का stock of drug था, तो पहले पहले उसे solve किया, simply double effect दे दिया, right, फिर मैंने hashtag check किये, कि पिछले साल के balance sheet में hashtag में क्या किया था, तो पिछले साल के assets में भी एक hashtag item था, पिछले साल के liability में भी एक hashtag item था, तो मैंने दोनों को consider किये, दोनों को solve किया, और फिर अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ, on to our next adjustment, adjustment number 2, तो second adjustment उनने कहा है, या simple adjustment है, depreciation on building at 5% per annum, and on ambulance 30,000, तो दोनो, building and ambulance मेरे assets में है, तो पहले में क्या करता हूँ, building को depreciate करता हूँ, तो सबको building कितनी दिखरी है assets में, 10,50,000, तो calculate करो, 10,50,000 का 5% वह 50,500, है की नहीं, 50,500 को हम building से subtract कर गा, minus depreciation 5%, 50,500, बाहर बचेगा 9,97,500, तो simple building को मैंने 5% से depreciate किया, उसी परकार ambulance को 30,000 से depreciate करते हैं, तो ambulance से लिखो, minus depreciation 30 30,000, तो बाहर ambulance बचेगा 3,70,000, 30,000 अल्ड़ी pre-calculated है, 30,000 उने amount ही दिये depreciation की, तो उतनी 30,000 में अम्बूलेंस से subtract किये, ambulance बाहर बचे 3,70,000, तो मैंने building से depreciation minus किया, ambulance से depreciation minus किया, इन दोनो depreciation को उठाओ, second effect आएगा depreciation का on the expenses, expenses में में लिखोंगा 2 depreciation, underline करके building 50 to 500, ambulance 30,000 दोनों का total 82,500 out to call, तो depreciation का simple double effect हुआ, आगे बढ़ते हैं, चलते हैं on the third adjustment, तो third adjustment वो कह रहे हैं, उन्होंने कहा है, life membership fees are to be capitalized, तो वो already हम कर चुके, capital fund में already हम life membership fees add कर चुके, तो आपको फिर से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, life membership fees का adjustment already हम solve कर चुके, posting के साथ ही हमने क्य किया था, life membership fees को capital fund में add किया था, तो इसके लिए फिर से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, तो यहां पर हमारे तीनों adjustment हो गया है, अब जाते जाते बस आपको check करना है, कि पिछले साल के balance sheet में, क्या कोई hashtag item pending है, तो पिछले साल के balance sheet में, दो ही hashtag item थे, एक था stock of drugs, already हमने consider कि किया, तो और कोई hashtag item pending नहीं है, तो we are done with all the posting, all the adjustment solving, अब बस करना क्या है, आपको income and expenditure account को close करना है, और balance sheet को टाली करना है, तो यह काम फिर से आपको में दे रहा हूँ, take 5 minutes, close income and expenditure account and balance sheet को टाली करो, अगर balance sheet टाली नहीं हो रही, तो फिर इस वीडियो का अगला पाद देखो चलो, तो सबने income and expenditure account को close किया, तो income and expenditure account इस प्रकार से close होगा, पहले मैं income की total ले रहा हूँ, income side की total आ रही है, 7,3,2,400, फिर मैं expenses side की total लोगा, expenses की total आ रही है, 7,8,1,500, तो इस बार 7,8,1 यानिके expenses side higher है, तो मैं दोनों तरफ 7,8,1,500 as a total लिखूँँगा, and I'll take difference as 7,8,1,500 बड़ी amount, minus 7,3,2,400 छोटी amount, अगर मैं difference calculate करूँगा, तो वो आ रहा है, 49,100, है की निक, बड़े amount में से, छोटा amount मैंने subtract किया, difference मिला मुझे 49,100, अब यह difference मैं लिखूँगा on the income side, why on the income side, क्योंकि expenditure की total बड़ी है, income की total कम है, तो जो side की total कम है, उस तरफ मैं has a balancing figure लिखू लिखूँगा 49,100, and is balancing figure के मैं अंदर लिखूँगा by deficit, यह मेरे लिए नुकसान बनेगा, why my loss, या why deficit, क्योंकि expenses side is heavy, expenses की total ज्यादा है, income की total कम है, income is short, expenses is greater, तो खर्चा ज्यादा है, income कम है, मतलब नुकसान है, खर्चे ज्यादा है, income आमदनी कम है, खर्चे ज्यादा है, तो इस loss को में लिखूँगा by deficit, bracket में लिखूँगा, excess of expenses over income, bracket में क्या लिख रहा हूँ, by excess of expenses, expenses excess है, over income, right, अब इस deficit को उठाऊँगा, and capital fund से subtract करूँगा, तो capital fund में में लिखूँगा, minus deficit 49,100, right, तो पहले में रहे थे 11,30,000 capital fund इना column में, deficit minus करने पर बहार बच रहे, 10,80,900 and finally my balance sheet should get tally, तो अगर में balance sheet को tally करूँगा, तो asset side का total आ रहे है 17,40,900, and liability का total भी आ रहे है 17,40,900, यानि कि my balance sheet is getting tally on both the side, यानि कि यहाँ पर हमारा question number 14 भी complete हुआ, हमारी balance sheet tally हूँगा, अब हम कल और एक सम solve करेंगे, जो कि है आपके practical example number 6, कौन सा सम कल हम solve करने वाल है, practical example number 6, तो आप सब का काम है कि उस question को पढ़ना है, necessary tick marks करने और उसका format ready करके रखना है, and जितना हो सके उतना solve करना है, तो example number 6 या practical example या unsolved example number 6 आपको पूरा खुद से try करना है start to end, अगर वो question आप पूरा solve कर सके तो very good, अगर नहीं solve किया तो कल के lecture में हम discuss करते कि आप कहां कहा पर गलत हो रहे हैं या कहां कहां पर आपको doubt है, तो कल हम solve करेंगे example number 6 या practical example number 6 from your textbook, आज हम यहीं रुक रहे हैं, कल मिलते हैं, कल हम example number 6 solve करते हैं, have a good day, bye